बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सो चलिए दोस्तों, बिटकॉइन का क्विक एनालाइज करते हैं कि इसका नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, कितना इसमें डंप और कितना इसमें पंप मज़ीद हो सकता है। लेकिन अगर हम सबसे पहले बात करें अपनी लास्ट वीडियो की, जिसमें मैंने आपको 21,200 और 300 से शॉर्ट का सिग्नल दिया था, अल्हम्दुलिल्लाह देखें परफेक्टली हमारे टारगेट अचीव हुए। पहला टारगेट हमारा था 20,700, then 19,500, then 19,200। लेकिन देखेंगे जो डंप हुआ, लोग ये कह रहे हैं कि भाई ये अनएक्सपेक्टेड डंप है, मतलब ये फंडामेंटल की वजह से डंप हुआ या फिर ये जो डंप हुआ ये FDD की वजह से डंप हुआ, उसके फॉल्ट की वजह से। लेकिन देखिए अगर आप मेरी वीडियोस देखेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको पिछले एक महीने से कह रहा हूँ कि भाई मार्केट 14-15 जाएगी, 14-15 जाएगी। क्यों? क्योंकि मार्केट में कुछ ऐसा स्ट्रक्चर मुझे नज़र आ रहा था जिसके बिहाफ पे मैंने आपको बोला मार्केट इतना नीचे जा सकती है। और जो हमारे पाकिस्तानी वेल्स हैं, जिनको हम पाकिस्तानी यूट्यूबर भी कहते हैं, ये एक ब्रेकआउट देख के मैंने आपको क्लियर बताया था वीकली टाइम फ्रेम पे जो ब्रेकआउट है ये बेसिकली ब्रेकआउट नहीं, फेकआउट भी हो सकता है हमारे लिए। तो देखेंगे जो हमारी पाकिस्तानी वेल्स हैं यूट्यूबर, इन्होंने ये ब्रेकआउट देखने के बाद किसी ने 21,400 पे, किसी ने 20,800 पे लॉन्ग के सिग्नल दे दिए, आपको स्पॉट में बाइंग करवा दी। टारगेट किसी का 20,500 पे, सॉरी किसी का टारगेट है 40,000 पे, किसी का 30,000, किसी का 70,000। मतलब एनालाइज से घंटा किसी को फ़र्क नहीं पड़ता, बस अपने टारगेट इन्होंने उठा के ठोक दिए कि 20,000, 40,000, 50,000 पे मार्केट जा रही है अब। तो अब बात करते हैं कि भाई इसका नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है। लेकिन अगर सबसे पहले हम आपको अपनी व्हाट्सअप अपडेट दिखाएं तो देखें मेरी वो ट्रेड है जो मैंने आपको सिग्नल दिया था तकरीबन 21,300 से, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक इसको मैं होल्ड कर रहा हूँ। अब मुझे इसमें एक रिवर्सल पॉइंट आ रहा है जहाँ पे इसको मैं 75% क्रॉस करके लॉन्ग अपनी ओपन करूँगा, जिसके बारे में हम मज़ीद बात करने वाले हैं। देखें ये रात की अपडेट है जो कि मैंने आपको अपडेट दी थी, मार्केट थी उस वक्त 16,000 समथिंग पे, मैंने आपको अपडेट दी व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे भाई 14,800 और तकरीबन 15,500 मार्केट जा सकती है। और इसी तरह देखें जब मार्केट पंप हुई है, पंप होने से पहले मैंने आपको क्लियर यहाँ पे BTC long का सिग्नल दिया, ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह देखें 20,700 समथिंग पे हमारे टारगेट थे, मार्केट ने एग्जैक्ट हमारे टारगेट अचीव करे, then market ने डंप करा है। तो अब बात करते हैं कि भाई इसका नेक्स्ट मूव हो क्या सकता है, कि इसको लॉन्ग करें, शॉर्ट करें, होल्ड करें, करें तो करें क्या। तो देखिए फ़िलहाल अभी आज CPI का डेटा आना है तो आपने उसका वेट करना है। वो डेटा अगर निगेटिव आता है तो मार्केट मज़ीद नीचे जा सकती है, अदरवाइज़ मैं आपको बाइंग इसके जोन बता रहा हूँ कि कहाँ से इसकी बाइंग कर सकते हैं। देखें ये जो हमारा बना बियर फ्लैग, मार्केट ने इसका ब्रेक डाउन करा, ब्रेक डाउन करने के बाद परफेक्टली इसके टारगेट मार्केट ने अचीव कर दिए। ये देखें अगर मैं बॉडी टू बॉडी ले लूँ, इसके टारगेट देखें अचीव हो चुके हैं। ये देखें बॉडी टू बॉडी लिया हमने, इसके ऑलमोस्ट टारगेट ये देखें अचीव हो गए मार्केट के अंदर।
अगर ये जो विक है इसको मैं ले लूँ विक टू विक, ये देखें अगर मैं यहाँ से ट्रेंड लाइन लूँ विक टू विक, इसके टारगेट अचीव होना अभी बाकी है। इसका जो टारगेट हमारे पास आ रहा है वो आ रहा है तकरीबन 14,800 पे। इसी तरह वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। देखें ये वाला जो रीजन था, ये जो रीजन था इसमें मैंने आपको बार बार बताया कि भाई ये हमारे लिए फेक आउट है, फेक आउट है, क्योंकि देखो यहाँ पे बन रहा था हमारा डिसेंडिंग ट्रायंगल। लेकिन ये जो वेल्स है इनको ये बात कौन समझाए कि एनालाइज नाम की भी कोई चीज़ होती है। आप व्यूज़ के लिए सुबह अलग एनालाइज बता रहे हो, शाम को अलग बता रहे हो, टोटली आवाम को मिसगाइड कर रहे हो। तो ये चीज़ें नहीं किया करो यार, ये अच्छी बात नहीं होती। अब देखो यहाँ पे जब मार्केट ने ब्रेक डाउन कर दिया इसका, तो फिलहाल अभी हमने वेट करना है वीकली क्लोजिंग का। अगर वीकली क्लोजिंग हमारी इसके अबव क्लोज हो जाती है 18,800 के, तो मार्केट में इंशाल्लाह गुड मूव हमें नज़र आएगा। मार्केट इसका ब्रेकआउट करके मज़ीद ऊपर जा सकती है। अदरवाइज़ अगर मार्केट ने इसका ब्रेक डाउन करा तो हम लेंगे सेंटर से एक विक, जो कि वीकली क्लोजिंग पे हमें कंफर्म होगा ये ब्रेकआउट। इसमें जो हमारा टारगेट आ रहा है वो आ रहा है तकरीबन 9,000 और 10,000 के दरमियान। ये देखें आप, सेंटर से मैंने एक विक ली, ब्रेक डाउन वाली जगह पे इसको मैंने रखा और ये देखें 11,800 के दरमियान हमारे टारगेट आ रहा है। अब इसी तरह देखें वीकली टाइम फ्रेम पे जो इसने फॉलिंग वेज इसका ब्रेकआउट करा, जिसको मैंने आपको बताया था कि भाई ये ट्रैप है हमारे लिए, आपने इसको अवॉइड करना है। तो इसके बिहाफ पे यहाँ पे देखो थोड़ी सी जब मार्केट पंप हुई ना, एक दो आपने देखी ग्रीन कैंडल, आपने बोला मार्केट हमारे हाथ से निकल गई। ख़ास तौर पे ये जो हमारे गुरुस हैं, सो कॉल्ड गुरुस, इन्होंने ऐसे बाइंग शुरू करवा दी। कोई 20,800 पे सिग्नल दे रहा है, कोई 21,400 तक एक बंदे ने सिग्नल दिया और टारगेट थे भाई साहब के तकरीबन 50,000 पे चली गई मार्केट 50,000 पे। ये देखो मार्केट ने कितना डंप करा, तकरीबन 30% मार्केट ने डंप करा। पूरा ग्रुप उन भाई साहब का लिक्विडेट हो गया एक उनकी गलती की वजह से। अब देखो मार्केट ने जब इसका ब्रेकआउट कर दिया ना, ब्रेकआउट करने के बाद मार्केट ने इसको रिट्रेस भी तो करना होता है, डायरेक्ट मार्केट थोड़ी ऊपर निकल जाती है यार। तो अब आपने वेट करना है कि मार्केट इसको रिट्रेस करे। इसकी जो रिट्रेसमेंट है वो बन रही है तकरीबन 14,800 और तकरीबन 13,500 के दरमियान। हो सकता है मार्केट यहाँ पे 14,800 को रिट्रेस करे, then market थोड़ी वोलेटाइल करके तकरीबन रिट्रेस कर दे 12,000 वाले रीजन को। अब 12,000 जो है वो एक अच्छा हमारे लिए जोन बनेगा, उसकी मैं आपको वजह बताता हूँ। डेली टाइम फ्रेम पे चल के देखें, हो सकता है मार्केट अब इसको रिट्रेस करें, यहाँ से हमारे बाय जोन हमें अचीव हो जाए 14,800 और 13,500 वाला, then market यहाँ पे कुछ वोलेटाइल करे, वोलेटाइल करने के बाद मार्केट मज़ीद नीचे चली जाए।
तो आपने अगर यहाँ पे बाइंग करनी है तो पार्ट्स में बाइंग करनी है। अगर आप कर रहे हो लॉन्ग या शॉर्ट फ्यूचर ट्रेडिंग, तो अगर आपको एनालाइज आता है तो आपने फ्यूचर ट्रेडिंग करनी है, अदरवाइज अभी अवॉइड करो 1 या 2 हफ्ते के लिए, ऐसा ना हो कि आपका हैवी लॉस हो जाए। तो देखो हो सकता है मार्केट यहाँ पे आए 14,800 वाला हमें जोन मिले, फिर then market थोड़ा वोलेटाइल करे, मजीद नीचे चली जाए। तो आपका जो अच्छा जोन है वो बन रहा है 10 और 12 वाले रीजन पे। तो फिलहाल अभी तो पूरी CPI data पे कहानी हमारी डिपेंडेड है। अगर CPI positive आती है मार्केट पंप हो सकती है, निगेटिव आएगी तो डंप। तो ट्रेंड लाइन को जब भी रिट्रेस करें यहाँ से आप 25% की अपनी एंट्री ले सकते हो। स्टॉप लॉस आप मैनेज कर लेना अपने रिस्क मैनेजमेंट के मुताबिक। तो ज़रा आप डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं और यहाँ मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्यों आपको 12,000 वाला रीजन बोला। डेली टाइम फ्रेम पे हमारे पास बन रहा है बुलिश डीप क्रैप जो कि कंप्लीट होगा 12,500 के दरमियान। तो कुछ इनवैलिडेशन पॉइंट है, लेकिन एज अ कॉन्फ्लुएंस इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखें, ये इसमें इनवैलिडेशन पॉइंट हो सकता है, ये इनवैलिडेशन कुछ पॉइंट हो सकते हैं, लेकिन अगर 12,800 पे मिला तो इसको मैंने लाजमी ट्रेड करना है। स्टॉप लॉस में लगा दूंगा 10,000 के नीचे और ये होगा मेरा टारगेट्स। पहले मैं इसको पैटर्न लगा के अप्लाई करूं ताकि ये विजिबल हो जाए, then इसके मज़ीद बात करते हैं। तो ये हमारा बना बुलिश क्रैब पैटर्न और इसमें जो हमारे टारगेट्स होंगे ना वो होंगे सिंपल टारगेट। ये हमारा बाय जोन होगा 12,500 और TP1 हमारी होगी तकरीबन 15,500, TP2 हमारी होगी तकरीबन 17,500, then TP3 19,200, then TP4 हमारी होगी इसमें 20,500। तो ये आपका एक पूरा एक अच्छा एक सिग्नल बन रहा है हार्मोनिक के मुताबिक। बस अगर मैं ये वाली विक को इग्नोर करूं तो मेरा ये पैटर्न वैलिड हो जाएगा, अदरवाइज ये इसमें एक इनवैलिडेशन पॉइंट है। लेकिन एज अ कॉन्फ्लुएंस, क्योंकि मैंने आपको बताया वीकली टाइम फ्रेम पे ट्रेंड लाइन ने रिट्रेस होना है, तो 12,500 से इसमें हम बाइंग कर सकते हैं और 20,500 पे इसमें होंगे हमारे टारगेट। स्टॉप लॉस के लिए अगर हम बात करें तो देखो इसी रीजन में एक अच्छी सपोर्ट आ रही है 12,000 और 11,500 वाले रीजन पे। तो हमें यहाँ से एक और कॉन्फिडेंस ये मिली है कि भाई मार्केट 12 तक जा सकती है। और दूसरा अगर स्टॉप लॉस की हम बात करें तो आपने स्टॉप लॉस लगा देना है ये वाले रीजन पे तकरीबन 9,500 पे। क्यों, जितना आपने रिवॉर्ड हाई लेना है उतना अपने रिस्क भी लेना पड़ेगा। तो टोटल अभी तो डिपेंडेंट है कहानी CPI data की। अगर CPI data कुछ पॉजिटिव आता है तो मार्केट में हमें एक अच्छा बाउंस बैक देखने को मिलेगा। तो अगर CPI data आपका पॉजिटिव आता है तो आप इसको यहाँ से बाय कर सकते हैं तकरीबन 14,800 और 13 के दरमियान। तो कुछ यहाँ से आपका प्रॉफिट बनेगा। Then market volatile करेगी। वोलाटाइल करने के बाद आपने अभी जो रेजिस्टेंस फेस करनी है वो है ये वाले रीजन पे तकरीबन 16,300 और 500 के दरमियान। तो 14,800, 13,500 और तकरीबन 16,200 इन बिटवीन आप ट्रेड कर सकते हैं स्टॉप लॉस के साथ। अदरवाइज़ अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट करे, ब्रेकआउट करने के बाद डेली क्लोजिंग आपको 16,500 के अबव मिल जाती है तो इंशाल्लाह फिर आपको 18,200 और 17,500 का एक मूव नज़र आएगा। Then जो हमारा पूरा एनालाइज इस वक्त डिपेंडेंट है वो है वीकली क्लोजिंग पे। तो वीकली क्लोजिंग हमें चाहिए एटलीस्ट ये वाली ट्रेंड लाइन के अबव। तकरीबन वीकली क्लोजिंग हमें चाहिए 18,500 के अबव। इसके अबव वीकली क्लोजिंग होगी तो इंशाल्लाह एक अच्छा बाउंस बैक मार्केट में हमें देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ ये कि मार्केट में मज़ीद डाउन ट्रेंड फिर हमें नज़र आएगा। और दूसरा यहाँ पे जो हमारा हेड एंड शोल्डर था जिसका मैं आपको बार बार बता रहा था, तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह उसके टारगेट अचीव हो चुके हैं। ये देखें आप, ये बना हमारा हेड एंड शोल्डर, ये हमने इसकी ट्रेंड लाइन ली, इसको उठा के हमने रखा ब्रेकडाउन वाली जगह पे। ये देखें आप, परफेक्ट यहाँ पे टारगेट अचीव। तो इसलिए कहते हैं मार्केट बिला वजह पंप या डंप नहीं होती, बैक हिस्ट्री पे कोई ना कोई बुलिश या बेरिश साइन होता है जिसकी वजह से मार्केट डंप या पंप होती है। देखें यहाँ पे इसने इसका ब्रेकडाउन करा हेड एंड शोल्डर का, आज आपके सामने इसका परफेक्ट यहाँ पे टारगेट अचीव हो रहा है। तो ये थी फिलहाल एक छोटी सी अपडेट। इस वीडियो का बार बार देखिएगा, बार बार आपने लाजमी देखना है ताकि इसमें जो मैंने कुछ वजूहात और कुछ कॉन्फ्लुएंसेस बताई वो आपकी समझ में आ जाए और उसके बिहाफ पे आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। तो मिलेंगे इंशाल्लाह फिर एक और वीडियो के साथ, जब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।